सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में आ गया है वो मोड जिसे बिल्कुल भी पसंद नहीं किया गया था जी हाँ जैसे कि आप जानते होंगे कि अक्षरा का प्रेगनेंसी ट्रैक लोगों को पसंद नहीं आया था जहां कुस दिन पहले ऐसा दिखाया गया था कि अक्षू शादी से चली गई है पर वो बात अभीनव से अलग तरह से रिलेटेड थी अब अभिमन्यू के सामने आ गया है अक्षरा का सच हुआ कुछ यूँ की संगीत चल रहा है अक्षरा और अभिमन्यू का जहां दोनों बैठे हैं और घर के सब लोग स्टेज पर डांस कर रहे हैं तब आती है अक्षरा की प्रेगनेंसी रिपोर्ट जिसे लेती है आरोही और आरोही पेपर पर बहार अक्षरा का नाम पढ़ है और उसे पता चल जाता है कि अक्षरा मा बनने वाली है अब ये बात आ जाती है सब के सामने यहां पर देखना ये था सबको कि ये जानने के बाद भी अभिमन्यू के बच्चे अभीर को अपनाया था तो कि अभिमन्यू नहीं अपना सकता अक्षरा और अभिमन्यू के ब सब के सामने और अक्षरा के मुव पर अभी मन्यू ने फार दिया प्रिग्नेंसी रिपोर्ट और गुस्से से वो हो गया है आग बबूला अब शादी तोडने के बाद क्या होगी आगे की कहानी ये देखना भूत ही दिल्चस्प होगा सबकी बात तो दूर जब अभी मन्यू ने ही मना कर दिया है शादी के लिए तो कोई और तो क्या ही बोलेगा बाकी ये एक सपना भी हो सकता है कई बार ऐसा होता है कि शोओ में एक ड्रीम दिखा देते हैं जो लगता रियल है बाकी ये तो अब नेक्स एपिसोड में ही पता चलेगा पर अगर ये सच हुआ तो फैंस का दिल फिर से तूट जाएगा काफि ट्विस्ट अब मेकर्स ला रहे हैं शोओ में पर जो ओडिन्स देखना चाहती है वो पूरी तरह से नहीं दिखाया जा रहा अब देखना ये है कि अक्षरा और अभी मन्यू के फैसले से क्या होता है आगे अभीर की लाइफ कैसे इफेक्ट होती है इस फैसले से क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में आपकी क्या राय है बताए हमें कॉमेंट करके and stay tuned for more updates thank you